अभी हाली में आप लोगों ने देखा होगा कि एक इंडेक्स एक रिपोर्ट जारी किये गई है जिसका नाम है बैस्विक खुसाली रिफोर्ट 2022 22 और इस रिपोर्ट में हम लोग देखेंगे कि हमारी स्थिति क्या है भारत की स्थिति क्या है हम लोग खुसाली के मामले में कितने खुस है और इसमें कौन टॉप पर बना हुआ है? सबसे खुशाल देश कौन सा है? सबसे बुरी स्थिती में कौन सा देश है? इन सब पॉइंटों को भी देखेंगे और किन आधारों को देखते हुए इसे तैयार किया जाता है, इस रिपोर्ट को बनाया जाता है और कौन सी संस्था इस रिपोर्ट को बनाती है? और इससे आप देखिए कि अगर आप लोग किसी एक्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, उसके पुराने कुश्चन्स पेपर उठा के देखे होंगे तो आप सभी जानते हैं कि इस तरह कि जो इंडेक्स आते हैं, रिपोर्ट आते हैं, उनसे कुश्चन्स आपकी परिक्चाओं में पूछे जाते हैं और वैसे भी आप लोगों खुसाली के मामले में कम से कम मालूत होना चाहिए एक सामन जानकारी के लिए कि कौन सा देश कहां टॉप पर है, हमारी इस्तिती क्या है, समय रहे हैं आप लोग तो देखे हैं हमारा प्यारा भारत है पित्वी पर, एसिया में और अपने पड़ोसियों को देखें तो ये स्रीलंका हो गया, ये म्यानमार हो गया ये बंगला देश, भूटान, चाइना, नैपाल, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ठीक है और आप देखें ये पूरा ऐसिया है, और ये ये यूरोप हो गया, ये आपका भी का महादीप हो गया और यहां आप लोग औस्टेलिया देखते हैं, और यहां देखें आप लोग उत्तरी अमेरिका हो गया और आप देखेंगे दच्चित अमेरिका हो गया, आप लोग उन्हें ये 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 न के बारे में सुना होगा सहयुक्तराष्ट संग के बारे में आप देखेंगे इसकी इस्थापना 24 सक्टूबर 1945 में हुई थी इसका हेड़क्वाटर आपको निवार्क में ही देखने को मिलेगा USA में और इसका उद्देश है ही के अंतराष्टी कानून को सुविधा जनक बनाने की सहयोग, अंतराष्टी सुरक्षा, आर्तिक विकास, सामाजिक प्रगेती, मानो अधिकार और विश्व सान्ती के लिए काम करें इसके बारे में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप देखेंगे हाल ही में और अगर इसमें आप देखी किसी संस्थान का, किसी ओर्गनाईजेशन का और लेक होता है तो उसके बारे में भी एक सामन जानकारी आपके बास होना चाहिए और इस वर्स खुसाली रिपोर्ट की दसवी वर्स गाठ है एक कौन सी? दसवी नम्मर गिये ठीक है? दोहजार बारे से विकासित विस से खुसाली रिपोर्ट दो प्रमुख विचारों पर आधारी थे या खुसी या जीवन मुल्यांकन को सर्वेक्षनों के माध्यम से मापा जाना और दूसरा है उन प्रमुख तत्तों की पहचान करना जो देश में कल्यान एवं जीवन मुल्यांकन का निर्धारन करते हैं रिपोर्ट आम तोर पर पिती वेक्ती बास्तविक जीडिप, सामाजीक समर्थन, स्वस्थ जीवन फित्यासा, नेडर लेने की सुतंता, भिटाचार की धारना जैसे कई कारकों की आधार पर 150 देशों को रैंकिंग पिदान करता है इस इंडेक्स को, इस रिपोर्ट को बनाती समय किन-किन बातों का धियान रखा जाता है पिती बेक्ती बास्तविक जीडिप, आपकी आय क्या है एक तरह से सामाजिक समर्थन आप जिस समाज में रहे रहे हैं उसमें आप देखे किस तरह से आपको समर्थन मिल रहा है उसमें सभी एक समान रखते हैं या आप देखे भेदभाव होता है स्वास्त जीबन पित्यासा स्वास्त की वबस्ता हैं आपको किस तरह से मिल रही है नेड़ा लेने में सुतंता, आपको जो मौलीक अधिकार आप लोग समिधान के भाग तीन में देखते हैं न, वो मिल रहे हैं आप लोगों को केबल समिधान में दे दिये गए इस बात को भी ध्यान में रखा जाता है, कि आपको कितनी सुतंता मिली हुई है, आप लोग किस तरह से नेड़ाय ले सकते हैं, किसी के दबाव में नेड़ाय लेते हैं, या एक तरह से आपके पास सुतंता है, और भिष्टाचार की धारना को भी ध्यान में रखा जाता है, आ आप सभी लोग जानते हैं हमारे देश में कितना हैं इस वर्स इस रिपोर्ट में 146 देशों को इस्थान दिया गया है और पिती वर्स पितेग चर जीरो से 10 के पिर्माने पर आवादी भारित आसद स्कोर को मापा जाता है मापते हैं और जिसे समय की योधी में और अन देशो की तुला में ट्रक किया जाता है क्या करते हैं ट्रक करते हैं देशों के पितासन की बात करने तो देखिए टॉप पर आप देखेंगे फिल्लेंड को लगातर पांच भी बार विस्तिव का सबसे खोसाल देश घोसित किया गया है किसे फिल्लेंड को अब आप लोग कहेंगे कि एक बार फिनलेंड को दिखा दीजे किसे फिनलेंड को भी दिखा देजिए तो देखिए आपको फिनलेंड देखने को मिल जाएगा दिख रहा है या नहीं दिख रहा है देखे ये यूरोप में आप लोग फिनलेंड देखेंगे ठीक है ये सबसे खुसाल देशों की सेड़ी में सामिल है उपर सबसे उपर ठीक है और इसके बाद आप देखेंगे डैनमार्क का इस्थान आता है और खुसी में सबसे जानदा विड़्धी सर्विया, बुल्गारिया, रॉमानिया में हुई है तो आपको मुझे लगता है कि सबसे टॉब याद रखा करेगी और सबसे नीचे कौन है उसे याद रखा करिएगा अफगानिस्तान को सबसे दुखी डाष्ट की रूम में स्थान दिया गया और उसके बाद आप देखें करमसा, लेबनान, जिंबामबे, रवांडा, वोस्वाना का इस्थान रहा है एक बार आप लोग अफगानिस्तान को देख लीजिए और आप सभी जानते हैं कि अफगानिस्तान में क्या हालत रहा है आप नहीं देखा है कि यहाँ तालीवान का सासन हुआ उसके बाद आप देखें मानों को एक तरह से यहाँ की लोगों को किस तरह से यातना है जिलने पड़ी यह आप गानिस्तान देख रहे होगे, हमारी सीमा भी अफगानिस्तान से लगती है पियो के बाले ऐस से की इस बस 136 बेस्थान पर है, यानि कि आप कह सकते हैं कि हमारी स्थिति कोई अच्छी नहीं है मान लिजे कि आपको आपकी क्लास में 146 बच्चे बैठे हुए हैं, अगर आपका नंबर 136 बह आता है तो आप बताईए कि आप अच्छी स्थिति में हैं या आप सबसे नीचे से टॉप कर रहे हैं तो हम लोग लगबग नीचे से ही टॉप कर रहे हैं, ठीक है? आप सतत विकास समाधान नेटवर्ग की बात कर लेते हैं, जो इस रेपोर्ट को जारी करता है तो 2012 में सुरू हुआ सतत विकास समाधान नेटवर्ग, सतत विकास लक्षों और पैरिस जलवाईव समझोती से सम्बंदित, वेवहारी समस्या को हल करने हैं हित्तु बेस्वी की स्तर पर विग्यानिक बद तकनीकी विशेशक गिता पिदान करता है और इसे सयुक्तराष्ट महासचिप के तत्वाधान में इस्थापित किया गया था सदद विकास समाधन नेटवर्क और वाल्टेल्समन इस्ट्रिफ टेंग द्वारा बस दोहजार सोले में सिभार्सिक स्टीजी सुचकांग और डेसवोर्ड गिलोबल रिपोर्ट पिकासित की जा रही है यही कहानी है मुझा लगता है कि इसके बारे में कम से कम आपको याद रखना चाहिए इनसे questions क्या रहता है कि पूछ लेता है कई बार आपका index से और मुझे लगता है एक दो कुश्चन साहर साल आपका इस्टेट PCS ले लिजे से विल सर्विस ले लिजे वन डे एक्जाम ले लिजे इनमें पूछे जाते रहते हैं आराम से ठीक है